सीधा रुख कर लेते हैं मेरे सहयोगी अस्मिता नेक्स्ट स्टूडियो से हमारे साथ जुड़ी हुई है, जो आपको बताएंगी कि अब तक वोट कास्ट उत्तरप्रदेश और उत्तराखंड की पब्लिक ने, वोटर्स ने कितना कर दिया। अस्मिता, ओवर टू you.
बिल्कुल पारुल, घड़ी में लगभग 12 बज चुके हैं और 12 बजे तक का मतदान प्रतिशत हम आपको बता रहे हैं, माफ कीजिएगा 11 बजे तक का हमारे पास आ चुका है। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि उत्तरप्रदेश में अब तक कितना मतदान प्रतिशत रहा। 25.20% मतदान फिलहाल उत्तरप्रदेश में हो चुका है। बाहर टेम्परेचर हाई है, लेकिन लोगों का उत्साह भी यहाँ पर जोरों शोरों से देखा जा रहा है। अब उत्तरप्रदेश की लोकसभा सीटों की बात कर लेते हैं कि कौन सी सीट पर कितना मतदान प्रतिशत रहा। बिजनौर की बात करें, उत्तरप्रदेश की सीट है, तो यहां पर 25.0% मतदान, 50% मतदान यहां तक यहां पर हुआ है अब तक। नेक्स्ट सीट की अगर हम बात करें, अगली सीट की, तो उत्तरप्रदेश की कैराना सीट है, यहां पर भी 25.89% तक का मतदान यहां पर हुआ है। अगली सीट की अगर हम बात करें उत्तरप्रदेश की ही, तो अगली सीट है उत्तरप्रदेश की मुरादाबाद सीट, काफी महत्वपूर्ण सीट। यहां पर भी जो है लोगों में अच्छा खासा उत्साह देखा जा रहा है, 23.35% का यहां पर मतदान हुआ है। इसके अलावा अब अगली सीट की बात कर लेते हैं जो कि उत्तरप्रदेश से ही है। 8 सीटों पर जो है आज मतदान हो रहा है। मुजफ्फरनगर काफी हॉट सीट मानी जा रही है, कड़ा मुकाबला देखा जा रहा है यहाँ पर बीजेपी और कांग्रेस का, और यहाँ पर भी लोग जो है जोरों शोरों से पूरे उत्साह के साथ मतदान कर रहे हैं। मतदान परसेंटेज आप देख सकते हैं 22.62% यहाँ पर मतदान हुआ है। नेक्स्ट सीट उत्तरप्रदेश की नगीना सीट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर भी 26.89% मतदान अभी तक हुआ है और काफी ज्यादा यहाँ पर अभी भी लोग जो है बड़ी तादाद में आ रहे हैं, मतदान कर रहे हैं, अपने मताधिकार का प्रयोग कर रहे हैं। अगली सीट की बात कर लेते हैं हम उत्तरप्रदेश की ही, तो अगली सीट है उत्तरप्रदेश की पीलीभीत। ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट सीट है, जिस प्रकार से आप भी इसे कवर करती है और जिस प्रकार से हम देख रहे हैं यहाँ पर भी काफी ज्यादा कड़ा मुकाबला देखा जा रहा है इंडिया अलायंस के बीच और बीजेपी के बीच। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं वोटिंग परसेंटेज 11 बजे तक 26.94% तक यहाँ पर मतदान हुआ है और आप अंदाजा लगा सकते हैं कि 11 बजे तक 26% का मतदान और आने वाले समय में भी और जो है ये मत प्रतिशत बढ़ने वाला है। अगली सीट की बात कर लेते हैं, उत्तरप्रदेश की ही सीट है जो कि है रामपुर की सीट, काफी ज्यादा महत्वपूर्ण सीट, सभी की नजर रामपुर सीट पर ही बनी है इस बार। यहाँ के अगर मतदान प्रतिशत की बात करें तो यहाँ पर थोड़ा सा अभी फिलहाल 11 बजे तक कम मतदान हुआ है, बीस प्रति बीस दशमलव सात एक प्रतिशत ही मतदान फिलहाल हुआ है। लेकिन जिस तरह से हमारे रिपोर्टर्स ग्राउंड लेवल पर जुड़े हुए हैं, उनका कहना है कि लोगों में उत्साह देखा जा रहा है, धीरे धीरे कर कर लोग यहाँ पर आ रहे हैं और मतदान कर रहे हैं। अगली सीट की बात कर लेते हैं, अगली सीट उत्तरप्रदेश से ही है जो कि है सहारनपुर सीट। आठवीं सीट है, आखिरी सीट है क्योंकि आज 8 लोकसभा पर ही चुनाव होने हैं। सहारनपुर की बात करें तो यहाँ पर काफी ज्यादा उत्साह देखा जा रहा है, जिस प्रकार से पारुल आप देख सकती है 29.84% मतदान यहाँ पर हुआ है, यानी हम अंदाजा लगा सकते हैं कि कितने उत्साह के साथ सहारनपुर में जो जनता है वो वोट कर रही है। अब अगले प्रदेश की बात कर लेते हैं जो कि उत्तराखंड है। उत्तराखंड में भी पांचों लोकसभा सीटों पर आज मतदान सुबह सात बजे से ही जारी है, जो कि छह बजे तक चलेगा। अगर हम उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड में अभी तक चौबीस दशमलव आठ तीन प्रतिशत तक का मतदान हुआ है ग्यारह बजे तक, जो कि अपने आप में एक अच्छा आंकड़ा है। लगातार जो है लोग आ रहे हैं, घरों से निकल रहे हैं, अपने मत अधिकार का प्रयोग कर रहे हैं। अब हम उत्तराखंड की सीटों की बात कर लेंगे। उत्तराखंड की सीटों की बात करें तो सबसे पहली सीट अल्मोड़ा की सीट, बाईस दशमलव दो एक प्रतिशत यहाँ पर मतदान हुआ है अल्मोड़ा में। अभी भी लोग निकल रहे हैं, मतदान कर रहे हैं। अगली सीट की अगर हम बात करें उत्तराखंड की ही, तो वो है हरिद्वार सीट, हॉट सीट। काफी ज्यादा यहाँ पर हमने देखा कि गहमा गहमी देखने को मिली आ, आ, इंडिया अलायंस में भी और बीजेपी में भी, और यहाँ पर आ, मुकाबला जो है इस बार कड़ा होने वाला है। अगर यहाँ के अगर हम प्रतिशत की बात करें, मतदान प्रतिशत की, तो छब्बीस दशमलव चार सात प्रतिशत यहाँ पर मतदान हुआ है अब तक, जो कि अपने आप में एक अच्छा नंबर है। अगली सीट की बात करें जो कि उत्तराखंड से ही अगली सीट की अगर हम बात करते तो वो है नैनीताल सीट। नैनीताल सीट भी अपने आप में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उत्तराखंड की सीट है और काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर हम देख रहे हैं कि राजनीतिक दलों की नज़र सबसे ज़्यादा नैनीताल पर ही है। नैनीताल की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर भी बहुत अच्छा वोटिंग परसेंटेज सामने निकल कर आया है, छब्बीस दशमलव चार छह प्रतिशत अब तक ग्यारह बजे तक का यहाँ पर मतदान हुआ है। अगली सीट की बात कर लेते हैं। अगली सीट उत्तराखंड से ही जो है पौड़ी। पौड़ी सीट पर भी अभी तक चौबीस दशमलव चार तीन प्रतिशत का मतदान हुआ है, जो कि अगेन अपने आप में अच्छा नंबर है, अच्छा फैक्टर है। और आ, क्योंकि अभी बारह ही बज रहे हैं और शाम छह बजे तक जो है आ, मतदान होगा, तो ये परसेंटेज और भी शाम तक बढ़ने वाले हैं। आखिरी सीट की बात कर लेते हैं, उत्तराखंड की आखिरी सीट जो कि है टिहरी गढ़वाल। यहाँ पर भी अभी फिलहाल मतदान प्रतिशत तो कम है, लेकिन जिस प्रकार से उत्तराखंड से हमारे रिपोर्टर्स जुड़े, उनका कहना है कि लगातार जो है लोग वोट डालने पहुंच रहे हैं। ग्यारह बजे तक की अगर बात करें, करें हम तो यहाँ पर तेईस दशमलव दो तीन प्रतिशत तक का मतदान हुआ है। और anaadi TV के जरिए हम भी आपसे अपील करेंगे कि अगर आप भी अपने घर पर है अभी भी और आपने अभी तक वोट नहीं दिया है तो जाकर अपने मताधिकार का प्रयोग करें। और ये थे कुछ आंकड़े ग्यारह बजे तक के और ये थे वोटिंग परसेंटेज।